इजरायली हमलों में गाजा में अब तक कितने लोगों की मौत, हमास के नियंत्रण वाले प्रशासन ने बताया। इजरायली हमलों में गाजा में मरने वालों की तादाद लगातार बढ़ती जा रही है। हमास प्रशासित गाजा के प्रशासन ने बताया है कि इजरायल के हमलों में अब तक ग्यारह हजार लोगों की मौत हो चुकी है, जिसमें बड़ी संख्या में औरतें और बच्चे शामिल हैं। दावा यह भी किया गया है कि गाजा के अस्पतालों को छोड़कर भी लोग भाग रहे हैं। खान यूनिस, हमास शासित गाजा में इजरायल हमास युद्ध में ग्यारह हजार से अधिक फलस्तीनी नागरिकों की मौत हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने यह जानकारी दी। मंत्रालय ने शुक्रवार को बताया कि हमास के 7 अक्टूबर को इजरायल पर अचानक हमले के बाद शुरू हुए युद्ध के बाद से ग्यारह हजार अठहत्तर लोग मारे गए हैं। इजरायल में 1400 से अधिक लोग मारे गए हैं, जिसमें मुख्य रूप से लोग हमास के शुरुआती हमले में मारे गए थे, जबकि जमीनी हमले की शुरुआत के बाद से गाजा में इजरायल के 41 सैनिक मारे गए हैं। गाजा के अस्पताल छोड़कर भागे लोग। गाजा के उत्तरी युद्ध क्षेत्र से जान बचाकर भाग रहे फलस्तीनी नागरिकों ने कहा कि गाजा शहर के मध्य में स्थित शिफा अस्पताल में शरण लिए हुए हजारों लोग रात भर हुए धमाकों के बाद वहां से भाग गए। इजरायल हमास के बीच चल रहे युद्ध के बीच अस्पताल में अस्सी हजार लोग शरण लिए हुए थे। अस्पताल से शुक्रवार को भागे लोगों में से कुछ ने कहा कि इमारत में सैकड़ों बुरी तरह से घायल मरीज और चिकित्सक ही रह गए हैं। वहीं फोन और इंटरनेट सेवा बाधित होने के चलते शिफा के अस्पताल के चिकित्सकों से टिप्पणी के लिए संपर्क नहीं हो पाया। गाजा में तत्काल संघर्ष विराम की मांग को लेकर न्यूयॉर्क स्थित द न्यूयॉर्क टाइम्स के कार्यालय की लॉबी में फलस्तीन समर्थकों ने प्रदर्शन किया और इजरायल हमास युद्ध को कवर करते समय निष्पक्ष खबरें नहीं दिखाए जाने का आरोप लगाया। सैकड़ों प्रदर्शनकारी मीडिया संस्थान के मैनहट्टन स्थित कार्यालय में एकत्र हुए। इनमें से कई लोग इमारत के प्रांगण में आ गए और एक घंटे से अधिक समय तक धरना दिया। यह प्रदर्शन मीडिया कर्मियों के राइटर्स ब्लॉक नामक एक समूह के नेतृत्व में किया गया। प्रदर्शनकारियों ने गाजा में मारे गए हजारों फलस्तीनियों का जिक्र किया, जिनमें कम से कम 36 पत्रकार शामिल हैं। उन्होंने एक छद्म समाचार पत्र न्यूयॉर्क वॉर क्राइम्स के संस्करण बांटे, जिसमें मीडिया पर नरसंहार को वैध बनाने में संलिप्तता का आरोप लगाया गया है और टाइम्स के संपादकीय बोर्ड से संघर्ष विराम का सार्वजनिक रूप से समर्थन करने की मांग की गई है। अभी यह स्पष्ट नहीं हो पाया है कि बृहस्पतिवार को किए गए इस प्रदर्शन के दौरान किसी को गिरफ्तार किया गया या नहीं।
यह प्रदर्शन मीडिया कर्मियों के राइटर्स ब्लॉक नामक एक समूह के नेतृत्व में किया गया। प्रदर्शनकारियों ने गाजा में मारे गए हजारों फलस्तीनियों का जिक्र किया, जिनमें कम से कम 36 पत्रकार शामिल हैं। उन्होंने एक छद्म समाचार पत्र न्यूयॉर्क वॉर क्राइम्स के।